Hello guys and girls, welcome to Study Attic. मैं हूं आपका दोस्त तुषार। चलिए आज के लेक्चर को शुरू करते हैं। लास्ट लेक्चर में हमने ये पढ़ा था कि कैसे जो आपकी भोंसले डायनेस्टी है उसका कैसे फॉल होता है, और अब क्या है कि आज पढ़ेंगे rise of Marathas under Peshwas. तो एक टाइम ऐसा आ गया था कि जब भोंसले डायनेस्टी वीक हो गई और जो आपकी पेशवा हैं वो पोस्ट स्ट्रांग हो गई। हमने अभी तक पढ़ा था कि कैसे पेशवा जो हैं डी फैक्टो रूलर बन जाते हैं और जो Chhatrapati हैं वह बस एक फिगर हेड या titlehead बन के रह जाते हैं। ऐसे में Marathas Empire की पावर अपने पीक पर पहुंच जाती है और ये पावर वो कहाँ तक पहुंचाने का उनका सपना होता है, पेशवास के दौरान ही वो अपने एम्पायर को अटक से लेकर कटक तक, ये उनका एक स्लोगन होता था, अटक से कटक तक अपने साम्राज्य को फैलाना, तो वो इसमें कामयाब इसी पेशवाशिप के दौरान ही कामयाब होते हैं। तो इस समय में नॉर्थ इंडिया में मराठा काफ़ी एक्सपेंड कर रहे थे। अब पेशवा शिवाजी के टाइम से लेकर Shahu ji टू के टाइम तक काफ़ी लो की पोस्ट थी, लेकिन जैसे कि हमने अभी पढ़ा था कि बैटल ऑफ खेड़ के बाद किस तरह से पेशवाज की ताकत जो है वो एनहेंस हो जाती है। पेशवाज के अंडर मराठा किंगडम के रियल फाउंडर थे Balaji Vishwanath, लेकिन असल में जो Marathas Empire ग्रो किया या बहुत पावरफुल था वो बाजीराव वन के अंडर था। बाजीराव वन के ऊपर ही आपकी बाजीराव मस्तानी जो है मूवी बनी थी और इसके ऊपर एक वो सीरियल भी स्टार्ट हुआ था। तो आ, अब जो ये है उन्होंने अपने सभी मराठा चीफ्स को मतलब एकजुट करके रखा था, इसलिए वो काफ़ी मशहूर हुए और अपनी पावर को एक्सपेंड करने में सक्षम रहे। ये मैं बात कर रहा हूँ बाजीराव वन की। तो बाजीराव वन ने ही नहीं असल में जितने भी उनके मराठा के चीफ्स होते थे, जो उनके सबॉर्डिनेट्स होते थे, जैसे कि निम्बरकर्स है, जाधव्स है, गायकवाड्स है, होलकर्स है, सिंधियाज है, ये सबको उन्होंने एकजुट करके रखा था। अब इतना एकजुट करके रखना किसी और को, मतलब अपने जो हैं आपके चीफटेन्स, वो ये इतना इजी नहीं होता। लेकिन बाजीराव वन में काफ़ी एबिलिटी थी और वो काफ़ी इंटेलिजेंट थे, इसलिए जब भी पेशवाज का नाम आता है तो आपके मन दिमाग में बस बाजीराव वन ही आते हैं। तो बाजीराव वन ने अपने सभी सबॉर्डिनेट्स को ना बहुत सारी सत्ता दी हुई थी राज करने के लिए, जैसे कि ग्वालियर में सिंधिया को बिठा दिया, नागपुर में भोंसले डायनेस्टी को किसी को बिठा दिया, और बड़ौदा में गायकवाड़ को, इंदौर में होलकर को, पुणे में तो पेशवा खुद ही बैठता था।
तो इस तरह से बहुत सारी मराठा जो है कन्फेडरेसीज बना दी, मराठा कन्फेडरेसीज जो हैं वो बना दी जाती हैं। अब ये जो बात है ना, ये मैच द फॉलोइंग में भी आ सकता है ऐसा question. Prelim point of view से आपको मतलब किस डायनेस्टी को कौन रूल करता था, तो ऐसा क्वेश्चन भी बन जाता है। अच्छा, अब ना हम सीक्वेंशियल वे में समझेंगे कि सारी हायरार्की ये पेशवाज की थी कैसे, और इस तरह से ना आपको पेशवाज और उनकी जो फैमिली का फ्लो चार्ट है वो ऑटोमेटिकली समझ आ जाएगा, आप उसको रिकॉल कर पाएंगे ईजिली। शुरुआत होती है Balaji Vishwanath से, ये 1713 के टाइम से लेकर 1720 तक रहेंगे। इनके बाद इनके दो पुत्र थे, एक था बाजीराव वन और एक थे चिम्माजी अप्पा। तो चिम्माजी अप्पा की डायनेस्टी तो आगे बस उनके जो बेटा थे सदा शिवराव वो तो जाएंगे सिर्फ एक युद्ध करने के लिए एज ए सेनापति, लेकिन बाजीराव वन की फैमिली जो आगे उनका जो फैमिली ट्री है वो ग्रो करता है और वही आगे पेशवाशिप को संभालता है। तो इसको मैं धीरे धीरे आपको समझाता हूँ और वैसे ही आपको फ्लो चार्ट जो है वो याद हो जाएगा। वैसे मैंने आपको यहाँ पे दे दिया है एक फ्लो चार्ट, तो आप इसको पहले याद कर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अच्छा, now let's discuss few points about the first influential Peshwa in the Maratha kingdom. और वो कौन थे? वो थे पेशवा Balaji Vishwanath. 1713 से लेकर 1720 तक का इनका रूलिंग टाइम होगा। ये बहुत ही हार्ड वर्किंग और इंटेलिजेंट थे, कोंकणी ब्राह्मण थे और शाहू ने इन्हें सेना करते का टाइटल दिया था। पहले भी हमने ये बात पढ़ी थी लास्ट लेक्चर में। तो जब ताराबाई रूल कर रही थी उस समय ताराबाई के सेनापति थे धन्नाजी यादव, ठीक है। तो अब धन्नाजी यादव के अंडर Balaji Vishwanath दौलताबाद एरिया के डेप्यूटी सूबेदार थे। तो सेनापति कौन हुए? धन्नाजी यादव। तो उन्होंने किसको अपॉइंट करा हुआ था? दौलताबाद का डेप्यूटी सूबेदार Balaji Vishwanath को। तो जब औरंगजेब के मरने के बाद Shahu ji को रिलीज करेंगे, ठीक है, तो उस समय Balaji Vishwanath उन्हें मराठा थ्रोन पर बिठाने के लिए पूरी मदद देंगे। तो बालाजी धन्नाजी यादव को परसुएड करने के मतलब पूरी कोशिश करते हैं। वो पहले धन्नाजी यादव के पास जाते हैं और उनको परसुएड करते हैं कि आप जो हैं Shahu ji को मतलब गद्दी पे बिठाने के लिए आप मदद करिए। तो इस कॉज के लिए जो धन्ना जी हैं वो मान जाते हैं, वो एक्सेप्ट कर लेते हैं इसको। ये मैं इसलिए आपको अलग अलग से सारे मतलब आ, मतलब पेशवाज के बारे में थोड़ा थोड़ा बता रहा हूँ क्योंकि इनके टाइम पे कुछ इवेंट्स चल रहे थे। मैंने आपको बताया ना कि आपको एक ईयर याद होना चाहिए और उसके अकॉर्डिंग मुगल्स के टाइम क्या चल रहा है, मुगल्स के वहाँ क्या चल रहा है, ठीक है, निज़ाम के वहाँ क्या चल रहा है, मतलब टाइम वही है 1713 से 1720 का, लेकिन इस टाइम पे पेशवाशिप तो हम देख रहे हैं कि वहाँ पे क्या चल रहा है, लेकिन आपको ये भी पता होना चाहिए कि Delhi में क्या चल रहा है, पंजाब में, सिंध में क्या चल रहा है, मैसूर में क्या चल रहा है, हैदराबाद में क्या चल रहा है। तो ये जब आप कोरिलेट कर पाएंगे तो धीरे धीरे आपको ये प्रैक्टिस अभी इंडिया के ही पर्सपेक्टिव से होगी, फिर आप वर्ल्ड हिस्ट्री जब आपको पढ़ाई जाएगी तो वर्ल्ड हिस्ट्री से भी आप उसको कोरिलेट कर पाएंगे कि अच्छा वहाँ पे ये इवेंट हो रहा था उस टाइम पे और इंडिया में यहाँ पे ये वाले इवेंट चल रहे थे, तब हो सकता है कि इस चीज़ का कॉज कहीं पे वर्ल्ड हिस्ट्री में छुपा हो। तो इस तरह से आपने पढ़ने की कोशिश करनी है। तो अभी पेशवा जो Balaji Vishwanath हैं, इनका आगे मैं पढ़ाऊँ इससे पहले एक मैं आपको थोड़ा सा मुगल्स के बारे में थोड़ा सा एक रिकॉल करवा देता हूँ जो हम मिडीवल इंडियन हिस्ट्री में वैसे पढ़ ही लेंगे। तो अब विश्वनाथ के टाइम के दौरान ना एक अगले इंसिडेंस को हमने समझने के लिए दिल्ली सुल्तानत की जो क्रोनोलॉजी हमने औरंगज़ेब के बाद देखनी है, तो उसको थोड़ा समझते हैं अभी। चलिए, औरंगज़ेब के बाद जो Sayyid brothers थे ना, Sayyid brothers, उनका जो मुगल कोर्ट में बहुत इन्फ्लुएंस था। एक Sayyid ब्रदर का इन्फ्लुएंस था बहुत ज़्यादा मुगल कोर्ट में, और एक था चिन क्लिच खान। ये कौन थे चिन क्लिच खान? ये थे निज़ाम उल मुल्क हैदराबाद के, ठीक है, असफ जहाँ भी इनको कहते हैं। तो आ, इनका बड़ा इन्फ्लुएंस था मुगल कोर्ट में। और औरंगज़ेब के बाद जो एनार्की फैल रही थी, एनार्की का मतलब है इनडिसिप्लिन या फिर आप कह लीजिए अराजकता, वो जो फैल रही थी उस दौरान Sayyid ब्रदर्स ने क्या किया, आ, मतलब बहुत सारे किंग्स उनके कारण बने, मतलब किसी को थ्रोन पे बिठाना या उतारना, ये उनके मतलब काफ़ी बस में था, वो काफ़ी पावरफुल थे उस टाइम पे। तो उनको उस समय किंग मेकर्स का टाइटल था उनके एक तरह से मिला हुआ कि वो किंग मेकर्स हैं एक्चुअली Sayyid ब्रदर्स। औरंगज़ेब के जो बेटे थे बहादुर शाह वन, उन्होंने Sayyid ब्रदर्स और चिनक्लिच खान की मदद से अपने भाइयों को हरा दिया और खुद गद्दी संभाल ली। ये बहादुर शाह वन 1712 में मर जाता है और उसके सक्सेसर जहांदर शाह, जहांदर शाह, उसका क्या होता है, सईद Sayyid ब्रदर्स द्वारा कत्ल करवा दिया जाता है। 1713 में जहांदर का जो नेफ्यू है फारूक सियार, वो Sayyid ब्रदर्स की हेल्प से 1713 में जो मुगल आपका जो सिंहासन है उसको संभालेगा। कौन? फारूक सियार, जहांदर शाह का नेफ्यू। तो फारूक सियार से मोहम्मद शाह के एम्परर बनने के बीच में बहुत सारे रूलर्स और इवेंट्स आएंगे, वो इम्पोर्टेंट नहीं है। अभी आपने ये देखना है कि लास्ट में कौन है, मोहम्मद शाह, उसके पहले कौन है, फारूक सियार, फिर उसके पहले जहांदर शाह, फिर बहादुर शाह, ऐसे। तो वो हम मिडीवल इंडियन हिस्ट्री में देख लेंगे उसको। लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि Balaji Vishwanath के टाइम पे 1713 के आसपास फारूक सियार जो था वो मुगल थ्रोन पे बैठा हुआ था। तो इस दौरान क्या होता है कि Balaji Vishwanath मुगल एम्परर की तरफ से Sayyid brothers से 1719 में एक ट्रीटी साइन करते हैं, लेकिन फारूक सियार Sayyid brothers की पावर को डिस्ट्रॉय करना चाहता था। अब Sayyid brothers in order to protect themselves Maratha से हेल्प चाहते हैं। तब विश्वनाथ और खांडेराव बल्लाल Sayyid brothers के साथ Delhi की तरफ रवाना हो जाते हैं और फारूक सियार को डीथ्रोन कर देते हैं, उसको सिंहासन से उतार देते हैं। इस सारे इंसिडेंट से मुगल एम्पायर की जो है वीकनेस क्लियरली विजिबल होने लग गई। अब आप खुद सोचो कि कोई टाइम था कि जब औरंगज़ेब ने शिवाजी की नाक में दम कर रखा था, डेक्कन एरिया में कोई मतलब ना वो ज़्यादा इंटरफेयर करते थे, ना डेक्कन एरिया की हिम्मत थी कि वो Delhi की तरफ कोई इंटरफेरेंस दिखाए। ठीक है, तो अब आप ये देखो कि Delhi की हुकूमत को चेंज करने की पावर किसमें आ गई है, उसमें Marathas का कितना बड़ा रोल आ गया है। तो इससे क्या क्लियरली आपको विजिबल हो रहा है कि मुगल एम्पायर जो है वो वीक हो चुका है और Maratha Empire जो है वो स्ट्रांग होता जा रहा है। ठीक है, तो अब इस तरह अनइंटेंशनली क्या होता है, Balaji Vishwanath जो हैं वो Delhi की पॉलिटिक्स में खुद को इन्वॉल्व कर लेते हैं और जहां से अब वो पीछे हट नहीं सकते, क्योंकि उन्होंने जो मुगल एम्परर था उसको डीथ्रोन कर दिया था। तो इससे वो पीछे हटते भी नहीं है। फिर फिर वो क्या करते हैं, नॉर्थ वार्ड की तरफ एक्सपेंशन का एक्सपेंशन का ना पूरा एक्सपेडिशन ही लॉन्च कर देंगे। फिर वो खुद को ही मतलब आगे बढ़ाते रहेंगे, वो पूरा इसको आगे ले जाएंगे। बाकी विश्वनाथ की जो जो मृत्यु है वो 1720 में हो जाती है, तो इसके साथ विश्वनाथ तो ख़त्म हो जाता है। तो लेकिन ये है कि अब विश्वनाथ की डेथ के बाद 1720 में Chhatrapati जो शाहू थे ना, उन्होंने विश्वनाथ के बेटे बाजीराव वन, जिसको हम बोलते हैं, बाजीराव को ही पेशवा बना दिया। तो इसके बाद हम पढ़ते हैं बाजीराव वन के बारे में। तो अब स्टार्ट करते हैं पेशवा बाजीराव के बारे में। इनकी जो टाइमलाइन है वो 1720 से लेकर 1740 तक की है। तो होता क्या है कि जब Chhatrapati बाजीराव को पेशवा बनाते हैं तो उस समय उनकी जो उम्र थी वो जस्ट ट्वेंटी ईयर्स की थी। तो उस समय वो पेशवा की गद्दी संभालते हैं। वो बहुत ही एम्बिशियस पर्सन थे। इनके द्वारा ही मतलब policy of northward expansion, इसको बहुत ज़्यादा बल मिलता है, जो बाद में थर्ड बैटल ऑफ पानीपत के लिए रिस्पॉन्सिबल होगी। ये थर्ड बैटल ऑफ पानीपत भी काफ़ी इंपॉर्टेंट इवेंट है, इसको हम बिल्कुल एक अलग लेक्चर बना के स्टोरी की तरह देखेंगे। तो ये जो थे ना Peshwa Bajirao, ये बहुत ही इंटेलिजेंट थे और इन्फ्लुएंशियल थे, बहुत इनकी एक इन्फ्लुएंशियल छवि थी। इन्होंने ही मराठा जो कन्फेडरेसीज थी उनको क्या था, बहुत स्ट्रॉन्ग किया और यूनाइट करके रखा। बाजीराव वन ने अपनी लाइफ में लगभग चालीस बैटल लड़ी, कोई आम बात नहीं चालीस बैटल लड़ना, और उनमें से उन्होंने एक भी बैटल नहीं हारी। आप हिसाब लगा लो उनकी ताकत का कि मतलब कितना उनकी पॉलिसीज़ कितनी अच्छी होती होंगी। तो Marathas में आप वैसे आगे समझेंगे कि ये बहुत ओवर कॉन्फिडेंट रहने लगे थे, जो कि एक हिडन क्लॉज रहेगा कि Marathas की जो डिफीट होगी ना थर्ड बैटल ऑफ पानीपत में, तो ये जो था कि इतना ज़्यादा लगातार जीतते ही आ रहे थे कि वो बहुत ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट रहने लगे और ये कारण बनेगा इनकी डिफीट का थर्ड बैटल ऑफ पानीपत में। हालांकि जो अभी ये जो हम पढ़ रहे हैं बाजीराव वन के टाइम, तो इसमें तो कभी वो हारेंगे नहीं। तो बाजीराव वन जो है ना, इन्होंने मतलब इस चीज़ को प्रोपेगेट किया और पॉपुलराइज किया कि किसको भला, थ्योरी ऑफ हिंदू पद पादशाही, मतलब हिंदू एम्पायर की जो एक उन्होंने थ्योरी दी थी कि मतलब जो उनका एक पूरा मराठा किंगडम होना चाहिए और उसमें क्या है, हिंदूवादी जो है वो एम्पायर होना चाहिए, हिंदुओं का एक पूरा एम्पायर। जैसे हम आज की डेट में मुगल सल्तनत सोचते हैं तो वैसे ही वो एक सोचते थे कि उनका हिंदू एम्पायर हो, जिसको बोलते थे वो हिंदू पद पातशाही। तो इनके टाइम में एक्सपेंशन जो है ना वो बड़ी तेज़ी से हुई और इनके जो पुत्र थे बालाजी बाजीराव, अब ध्यान में रखना कि इनके पुत्र कौन थे, बालाजी बाजीराव। तो उनके जो पेशवाशिप में ना Marathas को पावर जो है ना, Marathas की पावर वो अपने जेनिथ पर थी, that is from Attock to Cuttack. जब बालाजी बाजीराव का टाइम होगा, मतलब जो बाजीराव वन के पुत्र हैं बालाजी बाजीराव, उनका टाइम के दौरान ही उनकी जो पावर होगी वो अपने पीक पर होगी, from Attock to Cuttack. Attock Sindh में है, कटक उड़ीसा में है। तो निज़ाम उल मुल्क, निज़ाम उल मुल्क थे ना जो हैदराबाद के, वो Marathas की जो एक्सपेंशन हो रही थी लगातार चल रही थी, उससे वो बहुत जेलस फील करते थे और उन्होंने ना Marathas को चौथ और सरदेशमुखी देने से मना कर दिया। एज ए रिजल्ट क्या होगा कि 1728 में ना इनकी बैटल हो जाएगी एक, जिसको हम कहते हैं बैटल ऑफ पालखेड़, महाराष्ट्र में है ये एरिया, बैटल ऑफ पालखेड़ वहाँ पे हो जाती है, जिसमें निज़ाम जो है वो हार जाता है। तो इसको भी याद रखेंगे, बैटल ऑफ पालखेड़ किसके बीच में हुई थी, Nizam of Hyderabad that is Nizamul Mulk और Marathas के बीच में। तो 1728 का टाइम है, तो उस टाइम पे बाजीराव वन जो थे वो गद्दी पर थे। तो तब निज़ाम जो है ना उनको एक ट्रीटी साइन करनी पड़ती है बैटल ऑफ पालखेड़ में हारने के बाद, और उस ट्रीटी को हम कहते हैं treaty of Mungi Shivgaon. Treaty of Mungi Shivgaon 1728 में ये साइन होती है, जिसके अकॉर्डिंग अब निज़ाम को चौथ और सरदेशमुखी देना ही होगा Marathas को। इस तरह Marathas डेक्कन में अपनी सुपरमेसी एस्टेब्लिश कर लेते हैं।
अब 1737 में पहुंचते हैं, 1737 के इवेंट को देख लेते हैं क्या डेवलपमेंट हुई तब। 1737 में, 37 में एक बार फिर से बाजीराव की जो है निज़ाम उल मुल्क के साथ बैटल होती है, तो जिसे बैटल ऑफ भोपाल कहा गया। इसमें निज़ाम को फिर से ना हार का सामना करना पड़ता है और अब इस बार ट्रीटी होती है, उसको बोलते हैं ट्रीटी ऑफ दुराहा सराय। वो साइन हो जाती है दुराहा सराय की ट्रीटी, जिसके अकॉर्डिंग निज़ाम अब जो है पेशवा को नर्मदा से लेके चंबल रिवर उसके बीच की टेरिटरी में कंप्लीट सोवरेनिटी देगा। और 1739 में क्या होता है, एक बैटल होती है जो आपने याद रखनी है, battle of Bassein. Battle of Bassein किसके बीच में होती है? पेशवा बाजीराव और पोर्टुगीज़ के बीच में। इस बैटल का रिजल्ट क्या रहता है? इस बैटल में पोर्टुगीज़ अपनी दो स्ट्रेटेजिक लोकेशंस सालसेट और बसीन को हार जाते हैं पेशवाओं को। ठीक है, तो पोर्टुगीज़ को अपनी दो स्ट्रेटेजिक लोकेशंस जो है वो पेशवाओं को देनी पड़ती हैं। कौन कौन सी थी वो? सालसेट और बसीन, इनको भी याद रखेंगे। तो मैं आपको जो भी अभी पढ़ा रहा हूँ ना, ये एक एक पॉइंट जो है मतलब बहुत ही निचोड़ निकाल के बनाया गया है। इसके बाहर से पेपर में कुछ आएगा नहीं, लेकिन इसमें से पेपर में ज़रूर आएगा कुछ ना कुछ। तो ये जो सारे पॉइंट्स हैं इसको एक पॉइंट की फॉर्म में अपनी कॉपी में लिखते रहो, आपको आसानी होगी रिकॉल करने में और एग्जाम टाइम में पढ़ के जाने में। ठीक है, अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम बालाजी बाजीराव की। बालाजी बाजीराव को हम नाना साहेब के नाम से भी जानते हैं। इनका जो टाइम था, जो टाइमलाइन चली थी इनके रूल की, वो थी 1740 से लेके 1761। ठीक है, 1742 1761। बाजीराव वन के जो बाद उनके पुत्र थे बालाजी बाजीराव, वो पेशवा बनते हैं। बालाजी बाजीराव के रूल के दौरान Marathas Empire मेजर इवेंट्स देखेगा, जिसमें आने वाले टाइम में भारत का नक्शा ही बदल जाएगा। अब जो फिगर हेड Chhatrapati शाहू थे ना, वे सत्रह सौ उनचास मतलब 1749 में मर जाते हैं। और मरने से पहले सभी स्टेट के जो ऑफिसर्स है ना, जो स्टेट के अफेयर्स जो थे उनके, मतलब मरने से पहले उन्होंने क्या किया कि जितने भी स्टेट के अफेयर थे उनकी जो ऑफिशियल ताकतें थी तो वो सारी उन्होंने पेशवाज को ट्रांसफ़र कर दी। मतलब ये एक तरह का ऐसा एग्रीमेंट होता है कि जो महाराष्ट्र में एक जगह शोलापुर है, ठीक है, शोलापुर के पास ये एग्रीमेंट होता है। शोलापुर में भी कहाँ पे एक संगोला नामक जगह है, संगोला, इसको तो स्पेशली याद रख लेना। तो यहाँ पे ये एक एग्रीमेंट होता है जिसमें सारी पावर्स का जो ट्रांसफ़र है वो पेशवाज को कर देते हैं छत्रपति। तो इस एग्रीमेंट को बोलते हैं संगोला एग्रीमेंट। इसको बहुत अच्छे से याद रखना, ये इंपॉर्टेंट बात है, संगोला एग्रीमेंट। बालाजी बाजीराव अपना कैपिटल जो है वो सतारा से पुणे में शिफ्ट कर लेंगे और सत्रह सौ बावन में Marathas और मुगल के बीच में एक और ट्रीटी होती है जिससे Marathas को क्या है, एक अथॉरिटी मिल जाती है चौथ को ना कलेक्ट करने की, कहाँ से? पूरे इंडिया से। अब मराठा सत्रह सौ बावन में मुगल के साथ ट्रीटी को साइन करने के बाद पूरे इंडिया से चौथ को कलेक्ट कर सकते थे। इसके बदले में मुगल्स क्या चाहते थे मराठा से? मुगल चाहते थे कि जब उन पे कोई और, जैसे अफगान कोई अटैक कर दे या कोई और पावर उन पे थर्ड पावर अटैक करे, तो Marathas मुगल की हेल्प करें, ठीक है। बदले में वो सारे इंडिया से वो टैक्स वसूल सकते थे। तो आप पावर का शिफ्ट देखो कैसे हुआ। तो सत्रह सौ चौवन में क्या होता है, सेवन फिफ्टी फोर में बालाजी बाजीराव के जो भाई थे रघुनाथ राव, उनके नेतृत्व में मराठा जो है वो दिल्ली पहुंचते हैं। और आलमगीर टू, अब आलमगीर टू कौन था? वो था सन ऑफ जहांदर शाह। उसको क्या करते हैं, वो दिल्ली का नया एम्परर बना देते हैं। लेकिन किसको हटा के बनाते हैं? किसी को डी थ्रोन भी किया होगा। जब आलमगीर टू को उन्होंने राजा बनाया तो डी थ्रोन किसको किया? डी थ्रोन किया उन्होंने अहमद शाह को। अहमद शाह कौन था? अहमद शाह था son of Mohammad Shah, right. इसके बाद हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे थर्ड बैटल ऑफ पानीपत। उसके बाद हम ये देखेंगे कि डिक्लाइन ऑफ मुगल पावर कैसे हुआ और क्यों हुआ। और साथ में हमने पढ़नी है सबसे ज़रूरी चीज़ जो कि है एंग्लो मराठा वॉर्स। इसके साथ हमारा जो है मराठा का जो एम्पायर है वो ख़त्म हो जाएगा, यानी कि सारा ये मराठा का चैप्टर ख़त्म होगा। हम उस फिर आगे के अंग्रेज़ों की जो है पॉलिसीज़ उसको देखेंगे। That's all for now, thank you.